Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel, तो क्या हाल है जी, मौज मस्ती कर रहे हो के नहीं कर रहे हो? देखो मौज मस्ती होती ही रहनी चुछ यह, है के नहीं, मौज मस्ती से ही तो पढ़ना चाहिए अपनको तो इस चैनल पे भी हम मौजबस्ती से पढ़ते हैं तो अगर आप पहली बार आए हैं तो आपका वेरी वेलकम है जी सब्सक्राइब बटन ठोक डालो तो अब कहानी बहुत ही आगे बढ़ चुकी है कि श्री राम पहुण चुकी है सुगरीव तक आज के इस कहानी में हम आगे बढ़ेगे और देखेंगे कि क्या हुआ राम और सुगरीव जी के बीच में चलिए तो चलो अब आपको पता है पढ़ना कैसे होता है मस तीयरफूर लगाओ बैटो चिल मार के बड़े विया की बाते सुनो और बस आपकी पढ़ाई डन है ना कितना सिंपल है तो बस सुनते जाओ और शुरू करते हैं जैश्री राम राम और लक्ष्मन का अगला पढ़ाव रिश्य मूख परवत था सुग्रीव वहीं रहते थे कंबद और शबरी की बातें दोनों भाईयों को याद थी दोनों ने सुग्रीव से मिलने की सला दी थी कहा था कि भी सीता की खोज में सहायक होंगे यानिकि सीता को खोजने में हेल करेंगे दोनों राजकुमार शीगरिता से वहाँ पहुंचना चाहते थे मतलब जल्दी से जल्दी वहाँ पहुंचना चाहते थे सुग्रीव का मूल निवास रिश्यमूख परवत नहीं था अब सुग्रीव का जो असली घर था वो रिश्यमूख परवत नहीं था वो किश किशकिंधा था, कृष्यमूप में वह निर्वासन में अपना समय बिता रहे थे, उस जगए पैता हुँ अपना, निर्वासन मतलब वही देश निकाला, उनको देश से निकाल दिया था, किसने निकाला था अभी जानेंगे, सुग्रीव किशकिंधा के वानर राज के छोटे पुत्र थे, सुग्रीव कौन थे, किशकिंधा जो राज था, उसके जो वानरों की राजा थे, उनके छोटे बेटे, बड़े भाई का नाम था बाली, उनके बड़े भाई, मतलब सुग्रीव के बड़े भाई का नाम था बाली, पिता के ना रहने पर जेश्ट पुत्र बा भी कोई टेंशन ने थी फिर जगड़ा हो गया इतना गंबीर के बाली सुग्रीव को मार डालने पर उतराया जान बचाने के लिए सुग्रीव को रिश्यमूख आना पड़ा तो हुआ क्या दोनों भाईयों में किसी बात पर जगड़ा हो गया अब दोनों भाईयों में जो ज नहीं हुआ था वो चौकस रहता था विश्वास पात्रवानर सेना निरंतर पहरे रहती थी यानि कि भले ही वो वहाँ आ गया था मगर फिर भी उसका जो डर था वो कम नहीं हुआ था वो लगातार चौकन ना रहता था कुछ बंदरों को हमेशा निगरानी पर रखता था सुग्रीव स्वैम भी पहरा देता था इस डर से कहीं बाली के गुप्तचर सैनिक वहाँ ना पहुंचाएं एक दिन सुग्रीव पहाड़ी पर खड़ा था उसने दो युवकों को उधर आते देखा ये दोनों अवश्य बाली के गुप्तचर होंगे मुझे मारने आ रहे अपने साथियों को बिलाया मतलब जब राम और लक्षपड वहाँ पहुंच रहे थे तो सुग्रीव को लगा कि ये तो कोई वह आ रहे हैं गुप्तचर चो मुझे मारने आ रहे हैं हमेरे श्यमुक छोड़ देना चाहिए ये स्थान अब असुरक्षित है बाली यहाँ भी आधमका है सुग्रीव ने अपने साथियों से कहा मैंने दो युवकों को इधर आते देखा है उनके हाथों में धनुष है सुग्रीव घबराया हुआ था पर उसके प्रमुक साथी हनुमान इससे सहमत नहीं थे मैं जाकर पता लगाता हूँ कि वे कौन है बाली की सेना में ऐसे सैनिक है ही नहीं मतलब हनुमान जो थे उन्होंने बताया अब एकदम आप सोचे हनुमान मजरंग बली आज चुके हैं इस कहानी में कितनी जादा इंट्रेस्टिंग होती जा रही है ये चीज़ अब देखो हनुमान ने क्या बोला मैं नहीं मानता क्योंकि उसको पता कि बाली की सेना में ऐसा कोई सैनिक है ही नहीं हनुमान ने भी दोनों यूवकों को देख लिया था हनुमान पर सुग्रीव का भरोसा था उसने बात मान ली राम और लक्षमर पहाड़ी पर चड़ते चड़ते ठक गए थे वे पहाड़ी के सरोवर के पास पहाड़ी सरोवर जैसा है लेकिन चहरे पर जहरे से राजक्मार लगते हैं हम् सुग्रीव से मिलने जा रहे हैं हमें उनकी सहायता की आवश्यक्ता है क्या आप उन्हें जानते हैं. राम ने विनमरता से पूछा विनमरता याने की प्यार से पेशिन से प्रारंबिक बातचीत में ही हनुमान स्थिती भाप गए वे अपने मूल रूप में आ गए प्रणाम करते हुग बोले मैं हनुमान हूँ सुग्रीव का सेवक उन्होंने आपका परिचय जानने के लिए मु हलकी सी मुस्कुराहट आ गई कोई उससे सहायता मांगने आया है जिसे स्वयम सहायता चाहिए थोड़ा सा मुस्कुराहए कि कोई उससे मांगने आया है जिसे खुद हल्प चाहिए हनुमान समझ गए दाम और सुग्रीव की स्थिती एक जैसी है दोनों को एक दूसरे की सहा हनुमान ने राम और लक्ष्मन को कंधे पर बैठाया, कुछी पल में वो रिश्यमूप के शिखर यानिके टॉप पर पहुँच गए, हनुमान ने दोनों को सुगरीव से मिलाया, दोनों ने अगनी को साक्षी मानकर मित्रता का वचन लिया, मतलब दोनों दोस्त बन गए, सु वानरों ने मुझे एक स्त्री के हरण की बात बताई थी, वह निश्चत रूप से सीता ही रही होंगी, रावन का रत इसी परवत के उपर से होकर गया था, राम और लक्ष्मन ध्यान से उनकी बाते सुन रहे थे, सुगरीव बोलते रहे, सीता स्वयम को रावन को के चंगु रखते हों उन्होंने का देखिए क्या ये गहने सीता के हैं, राम ने अभूशन तुरंत पहचान लिये, कुछ गहने लक्ष्मन ने भी पहचाने, गहने देखकर राम शोक सागर में डूब गये, मतलब बहुत ही सैड हो गये, उनके मुह से निकला धिकार है मुझे है सीते, मैं संकट में तुम्हारी रक्षा नहीं कर पाया, मेरा पौरुश, बल, पराक्रम, ज्यान तुम्हारे काम नहीं आया, सुग्रीव ने उन्हें सांत्वना दी, मतलब उनको समझाया कि ठीक है यार कोई नहीं, सीता आवश्य मिल जाएगी, मैं हर प्रकार से आपकी सहायता कर रहा है, संकट के समय हनुमान नल और नील ने मेरा साथ दिया, मुझे कभी नहीं छोड़ा, तो अब उसने बताया कि सुग्रीव के तीन और खास लोग थे, कौन-कौन एक तो हनुमान, एक नल और नील, ये तीन लोग उसके खास थे, उसने राम से सहायता मांगी, राम बोल राम के आशवासन पर भरोसा नहीं हुआ, बाली महा बल्चाली है, उसे हराना इतना असान नहीं है, वो शाल के साथ विर्क्षों को एक साथ जगजोर सकता है, मतलब राम देखने में इतने सुन्दर, कोमल, राजकुमार जैसे थे, कि किसी को देख के कभी यकीन ही नहीं हो उस साथ साथ पेड़ों को एक साथ उखाड सकता है, राम ने कोई उत्तर नहीं दिया, धनुष अठाया और तीर चला दिया, शाल के साथो विर्क्ष, विशाल विर्क्ष एक ही बार से कट कर गिर पड़े, इस शक्ती प्रदर्शन पर सुगरीव ने हाथ जोड़ लिये, र राम ने कुछ बोला नहीं, उने सिर्फ अपना धनुष लिया, हलकी से एक अपना तीर चोड़ा और एक तीर से उनके साथ के साथ पेड़ कटके गिर गए, और इससे सुगरीव को पता चल गया कि भई, राम में कितनी पावर है, उसने हाथ जोड़ लिये, तो राम ने बोल अब ज्यादा देर मत करो, जाओ, बाली से बोलो कि युद्ध करे, और जो युद्ध में जीता, किशकिंधा उसका, सुगरीव चिंतित हो गए, युद्ध में बाली को हराना असंभव था, राम बोले, चिंता मत करो मित्र, मैं पेड की ओट से युद्ध देखूंगा, पीछे राम की शक्ती है, सोचते हुए उसने बाली को ललका रहा, बाली के क्रोध की सीमा न रही, वो गरजता हुआ निकला, आज शिकार स्वय मेरे मूह तक आया है, मैं तुझे नहीं छोडूँगा, भीशन मल युद्ध हुआ, यानि कि बहुत भेंकर मारा पिटाई सुग्रीव वहां से किसी तरह जान बचा कर भागा, सीधा रिश्यमुग परवत आकर रुका, राम लक्ष्मन हरनुमान भी लोट आये, सुग्रीव राम पर कुपित था, यानि कि बहुत ही गुस्सा था, ये धोका है, आपने मेरे साथ धोका किया, समय पर बाली को पहचान नहीं पाया, बिना पहचाने, बान चलाता तो वो तुम्हें भी लग सकता था, मैं इस चूप के लिए तयार नहीं था, मैं अपने मित्र को खोना नहीं चाहता था, लक्ष्मन ने समझा बुझा कर सुग्रीव को तयार कर लिया, एक और युद्ध के लिए, राम ने कहा, ज मतलब अंत पुरह में था, अपनी पत्नी रा, तारा के साथ बाली जाने लगा, तो तारा ने उसे समझाने का प्रयास किया, जाने से मना किया, बाली ने उसकी बातें बात नहीं मानी, पैर पटकता बाहर आया, क्रोध में उबल रहा था, मतलब उसकी जो पत्नी थी, बाली क तारा उसने बोला कि कुछ गड़वड है यह दूसरी बार तो मैं बुला रहा है इसका मतलब कुछ दिक्कत है मतलब इसके पास कुछ पावर है जिसके वज़े से तो मैं मार सकता है इसलिए यह आ रहा है वजना इसमें इतनी हिम्मत कहा है पर उसको तो गुस्ते में था बाली उसने का इसको तो पेल दूँगा आज मैं तो बाली निकलाया ऐसी तैसी देखी जाएगी याज होगा और उसने सोचा भी नहीं कि क्या हो सकता है बाली ने हाथ हवा में उठाया मुठी भीची हुई थी और वह एक घूंसे से सुगरीव का काम तमाम कर देता तभी राम का बान उसकी चाती में लगा वो लड़ खड़ा कर गिर पड़ा बाली के गिरने पर राम लक्ष्मन हरुमान पेड की ओड से बहार निकलाया आनन फानन में राज अभिशेक की तैयारियां की गई सुगरीव को राजगदी मिली राम की सलापर बाली के पुत्र अंगद को युवराज का पड़ दिया राम ने सुगरीव के लिए संबोधन बदल दिया राजगदी पर बैठने के बाद उन्हें मित्र नहीं कहा वानर राम ने बना कर दिया राम ने मना कर दिया मतलब क्या था देखो सुगुरीव का मन था कि Rाम कुछ समय वहीं रहें चाहता था कि Rाम कुछ दिन और वहीं रुके रहें तो उन्होंने बोला कि नहीं मेरे पापा का आधेश है कि मैं 14 साल बनवास में रहूंगा तो मैं वन में ही रहूंगा राम किशकिंदा से लोट आए, वर्षा रितू के कारण आगे जाना कठिन था, लंका रोहन कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया, इस अवधी में वे प्रशन वर्ण पहाड पर रहे, मतलब इस जगे पैर वो वहाँ पर रहे, क्योंकि बारिश आगे थी और बारिश में इतना बड़ा सागर जो पूरा था श्रिलंका जाना, वो बहुत ही मुश्किल था, सुगरीव की वानर सेना की, वर्षा रितू बीत गई राम प्रतीक्षा कर रहे थे, सुगरीव की वानर सेना की, मतलब पूरा बढ़सात का मौसम बीत गया, और दोनों राम और लक्षमन इंतजार कर रहे थे किसका सुग्रीव की पूरी वानर सेना का सीता की खोच के लिए सुग्रीव ने राश्टिलक के दिन राम को इसका आश्वासन दिया था लेकिन वो अपना वचन भूल गए रंग रंग में उलज गए राम चिंतित थे दुखी भी हुआ क्या उन्होंने व सुग्रीव का वचन याद था राश्टिलक के दिन वे वहीं थे उन्होंने सुग्रीव को याद दिलाया सुग्रीव ने वानर सेना एकत्र करने का आदर्श दिया मतलब जैसे क्योंकि हनुमान को याद था हनुमान ने तुरंत याद दिलाया जिस दिन भी जाना था और पहुचाना पूरी सेना को नल कौन था? सेना पती था सुग्रीव की वानर सेना का 15 दिन और बीट गये लेकिन सेना राम के पास नहीं पहुची राम सुग्रीव के इस वयवार से शुब्द थे, यानि के दुखी थे क्रोध में उन्हें सुग्रीव के विनाश तक की बात कही मतलब क्रोध में वो इतना गुस्टा हो गए थे कि उन्होंने तक ये तक बोल दिया कि अब मैं सुग्रीव का विनाश कर दूँगा राम को चिंति देख लक्षमण से रहा नहीं गया उन्होंने धनुष उठाया तो राम ने उन्हें रोग दिया कहा सुग्रीव को बस समझाना है वो हमारा मित्र है लक्षमण किश्किंदा चले गए सुग्रीव को समझाने वहाँ पहुंचकर उन्होंने धनुष पर प्रत्यंचा चड़ाई दोरी कीच कर छोड़ी उसकी टंकार से सुग्रीव काप गया मतलब इतना भेंकर उन्होंने अपना शक्ती दिखाई लक्षमण के सुग्रीव काप गया धनुष की टंकार सुनते ही उसे राम को दिया वचन पुने यादा गया तारा ने सलह दी कि वे ततकाल जाकर राम से मिलें शमा याचना करें सुग्रीव ने ऐसा ही किया राम के पास जाने से पूर्व सुग्रीव ने हनुमान को आवश्यक निर्देश दिये वानर सेना एकत्र करने का आदेश दिया इस बार सुग्रीव सेना एकत्र होने तक नहीं रुके तुरंत निकल पड़े लक्षमन की पीछे पीछे राम के सामने जाकर भैभीत वानर राज ने उनसे शमा मांगी अपनी चूप के लिए राम ने उन्हें उठाकर गले लगा लिया राम और सुग्रीव बात करी रहे थे क्यों छलकूद करती वानर टोलियां वहाँ आप होची हनुमान के साथ लाखों वानर थे जामवंत के पीछे भालू की सेना थी जामवंत कौन थे भालू की राजा उनके पीछे भालू की सेना थी इसके बाद लंका रोहन की योजना बनी वानरों की चार टोलियों में बाटा गया अंगद को दक्षिन दाने वाले अग्रिम दल का नेता बनाया गया याने कि साूथ की तरफ जो सबसे आगे बढ़ेगा उसका लीडर किसको अंगद को बनाया गया उस दल में हनुमान नल और नील भी थे राम की यही इच्छा थी, उन्होंने कहा वानरों की सेना भेजने से पहले चतुर और बुद्धिमान दूतों को लंका भेजा जाए, यही उचित है, राम और सुग्रीव की जै जै कार करते वानर अपनी निर्धारित दिशाओं की ओर चल पड़े, दक्षण जाने वाले दल क राम ने रोक लिया, जो दक्षण जा रहा था, उसको रोका, उन्होंने हनुमान को अपने पास बलाया, अपनी उंगली से अंगुठी उठा कर उन्हें दे दी, अपनी उंगली से एक अंगुठी निकाली, और किसको दे दी, हनुमान को दे दी, अंगुठी पर राम का चिन तुम मेरे दूथ हूँ दक्षण की टोली किशकिंधा से चली अंगद और हनुमान आगे आगे चल रहे थे चलते चलते फिर ऐसे स्थान पर पहुंच गए जिसके आगे भूमी नहीं थी मतलब वो अर्थ के सबसे नीचे पहुंच गए मतलब जहां शिरलंका और इंडिया की बीच में ओशन है तो अब उस ओशन कैसे पार करते केवल जल था विशाल समुद्र उसकी गहराई अथा थी मतलब वो इतना गहरा था कि आप ऐसे नहीं कि तैर के निकल जाओ लहरों की गरच कपा देती थी समुद्र को देखकर सबका साहस जवाब दे गया वानर ठक हार कर वहीं बैठ गए वानर राम के बारे में चर्चा करने लगे अंगर ने कहा राम की सेवा में प्राण भी चले जाएं तो दुख नहीं होगा जटायू ने अपनी जान दे दी हम भी पीछे नहीं अटेंगे तभी एक विशाल गिद पहाड़ी के पीछे से निकला विश जटा वानर दल फिर निराश हो गया मतलब वो खुश तो थे इस बात पर कि चलो सीता का एक्जैक्ट पता तो मिला बट अब वहां जाएं तो जाएं कैसे ये प्रॉब्लम थी समुद्र सामने था विक्राल था उसे कौन पार करेगा कैसे करेगा अंगद उधास हो गया लक्ष सामने था पर विकट था उन्हें कुछ सूज नहीं रहा था बूढ़ा संपाती उनकी सहायता कर सकता था पर इस आयू में इतनी लंबी उडान संभव नहीं थी वानर दल असमंजस में पड़ गया अंगद ने पहले ही कह दिया था कि काम पूरा किये बिना कोई किश्किंदा वापस नहीं जाएगा वे ना आगे जा सकते थे ना पीछे वे एक दूसरे की ओर देख रहे थे इस दल में सबसे बुद्धिमान जामवंत जो के भालुओं के राजा थे वो थे सबके सब उनके पास गए उनके पास भी इस कठिन प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था तभी जामवंत की दृष्टी हनुमान पर पड़ी वे सबसे दूर बैटे थे चुप चाप जामवंत जानते थे कि ये काम हनुमान कर सकते हैं वे अपने वे पवन पु आइडिया नहीं कि उनके पास कितनी शक्ति है कहा हनुमान आपको जाना होगा ये कारे केवल आप कर सकते हैं सबकी आखें उन्हीं पर टिक गई और इसी के साथ ये चाप्टर खतम भी हो गया अब कहानी पहुंच चुकी है हनुमान के उपर कि कैसे हनुमान जाएंगी सीता को ढूड़ने उसके लिए आपको सुनना होगा अगला चाप्टर है ना जी तो फटा फट क्लिक कर दो नेक्स चाप्टर पर और पहुंच जाओ नेक्स वीडियो पर आपसे मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई टेक क्यार और मौज मस्ती करते रह कर दो लिए और जने सुन्साइब पर आपसे मिलता हूं पर आपसे मिलता है नेक्स वीडियो मां मां ए क्ट है